Hello friends, welcome to universe classes. स्वागत है आपका Universe classes में। हम लोग डिस्कस कर रहे हैं सीटेट के लिए प्रैक्टिस सेट जो कि होगा पेडागॉजी का। इसमें हमने हम कवर करेंगे एनवायरनमेंट के लिए। एनवायरनमेंट जो है रोज़ सुबह सात बजे आपको चैनल पे मिल जाएगा। आप सुबह सात बजे जरूर चेकआउट करें पर्यावरण के प्रैक्टिस सेट के लिए, जो कि होगा प्रीवियस ईयर बेस्ड। और शाम को पाँच बजे आपको मैथ की प्रैक्टिस सेट मिलेगी, तो आप जो है शाम को पाँच बजे मैथ की प्रैक्टिस सेट देखना ना भूलें। आप तैयारी यदि कर रहे हैं सीटेट की तो आपका एडमिट कार्ड आ चुका है। एडमिट कार्ड आप डाउनलोड करें। जिन जिनका भी एग्जाम सोलह से इकतीस के बीच में है उनका एडमिट कार्ड आ चुका है, आप डाउनलोड कर लें। चलिए शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन की। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देने के लिए सबसे उचित विकल्प का चयन करें। क्वेश्चन है, दत्त कार्य के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? दत्त का मतलब है असाइनमेंट, जो असाइनमेंट दिया जाता है स्कूल में बच्चों को, उससे क्या, उसके संबंध में कौन सा कथन सही है? दत्त कार्य अभिभावकों, भाइयों या बहनों द्वारा अपनी क्षमता के अनुसार किया जा सकता है, बिल्कुल गलत है। प्रतिदिन विविधता और अभ्यास कराने के लिए कक्षा कार्य और फिर गृह कार्य के रूप में दत्त कार्य देने की आवश्यकता है, ये भी गलत है। तीसरा भी गलत है। इसमें हो जाएगा दत्त कार्य बच्चों को सूचना खोजने, अपने विचारों का निर्माण करने और उन्हें उच्चारित करने का अवसर प्रदान करता है। तो इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर होगा। सीटेट के लिए रट के कोई नहीं इस एग्जाम को निकाल सकता है। इस एग्जाम को कॉन्सेप्चुअल, यदि इसका कॉन्सेप्ट क्लियर है वही इस एग्जाम को क्वालिफाई कर सकता है, या फिर जो प्रेजेंट ऑफ माइंड का यूज अच्छे से करता हो या फिर कॉमन सेंस का यूज करता हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में सरल प्रयोग और निदर्शन किए जा सकते हैं। इसका इसके संबंध में बताना है। कक्षा में अनुशासन के अनुशासन को सुनिश्चित करने हेतु बच्चों को नियंत्रित करने के लिए, बच्चों को स्वयं सीखने के योग्य बनाने और अवलोकन कौशलों को पैना करने के लिए, उच्च कक्षाओं में क्या किया जाता है उसका अनुकरण करने के लिए, बिल्कुल नहीं। तो इस तरह से इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बच्चों को स्वयं सीखने के योग्य बनाने और अवलोकन कौशलों को पैना करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुर्गा एक गांव में रहती है और लकड़ी या गोबर के उपले का ईंधन इस्तेमाल करते हुए चूल्हे पर खाना पकाती है। पिछले तीन महीनों से उसे तेज खांसी आ रही है, उसका कारण हो सकता है। इसमें पूछा गया कि इसमें कारण क्या हो सकता है। उसके लिए झोपड़ी के अंदर और बाहर प्रदूषण तथा वृद्धावस्था, ईंधन के जलने से उत्पादित कार्बन मोनोऑक्साइड जा उसके श्वसन नली में जमा हो गई होगी। यानी कि जो ईंधन जलता है, जो लकड़ी या फिर उपले जलते हैं, उससे उत्सर्जित या निकलने वाले कार्बन मोनोऑक्साइड जा करके उसके श्वास नली में जमा हो गई होगी, ये होगा। या फिर जलते हुए ईंधन से उत्पादित काला धुआं जो उसके श्वसन नली में जमा हो गई, बिल्कुल नहीं, ये हो जाएगा। जो कार्बन मोनोऑक्साइड होता है वो जा करके श्वास नली में जमा हो जाता है, जिसके कारण उसे तेज़ खांसी आ रही है।
एक एक विद्यालय ने राजस्थान के लिए कक्षा चार के बच्चों के शैक्षिक भ्रमण की योजना बनाई। भ्रमण के दौरान बच्चों से आपकी क्या अपेक्षाएँ होगी? चीज़ों के बारे में बिना कोई प्रश्न पूछे सभी का अवलोकन करना चाहिए। बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं करना चाहिए। उन्हें आनंद उठाना चाहिए, आनंद उठाना ही चाहिए। उन्हें ध्यान से अवलोकन करना चाहिए, टिप्पणियाँ दर्ज करनी चाहिए और बाकी बच्चों तथा शिक्षकों के साथ अपने अवलोकन को बांटना चाहिए। यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। रानी अपने घर का कूड़ा नीचे दर्शाए गए तरीके से दो ढेरियों से अलग करती है। इसमें बताना है कि क्या क्या इसमें सही है। ये केले का छिलका, सब्जियों के छिलके, सूखी पत्तियां एक में एक में इकट्ठा करती है, दूसरे में जेम की बोतल, सास की बोतल, उपयोग में लाई गई टूथपेस्ट ट्यूब, प्लास्टिक के खिलौने। इसमें से बताना है नीचे। रानी ने दो ढेरियों में कूड़ा निम्न आधार पर अलग किया है। दुर्गंध है, दुर्गंध रहित है, अपघटित होने वाले या अपघटित नहीं होने वाले। दूसरा, पुनः चक्रण किया जा सकता है या पुनः चक्रण नहीं किया जा सकता है। तो इसमें क्या है, अपघटित होने वाले और अपघटित नहीं होने वाले, क्योंकि जो केले का छिलका है, सब्जी के छिलके हैं, वो अपघटित हो सकते हैं, लेकिन जैम की बोतल, सास की बोतल ये अपघटित नहीं होगी। इस तरह से ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोपहर के भोजन के अवकाश के बाद पर्यावरण अध्ययन पढ़ाते समय आप यह पाते हैं कि बच्चे पाठ में रुचि नहीं ले रहे हैं, आप क्या करेंगे? तो इसका बेसिक कॉन्सेप्ट है कि जब भोजन के पश्चात बच्चों को इंटरेस्ट नहीं आ रहा है तो आप क्या करेंगे? बच्चों से कहेंगे कि वे डेस्क पर सिर रखकर सो जाएं? ऐसा बिल्कुल नहीं कहेंगे। पाठ को रोचक बनाने के लिए बहुआयामी बुद्धि पर आधारित दृश्य श्रव्य सामग्रियों का प्रयोग करेंगे। जी बिल्कुल सही है, ये भी ऑप्शन इसका सही है। पर्यावरण अध्ययन के शिक्षक के रूप में आप बच्चों को चिड़ियाघर ले जाने की योजना बनाते हैं। आप बच्चों को निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि करने की अनुमति नहीं देंगे? चिड़ियाघर के विभिन्न जानवरों जानवर कौन सा भोजन खाते हैं यह पता लगाना, चिड़ियाघर में जिन जानवरों को वे देखेंगे उनकी फ़ोटो एकत्रित करना, या फिर चिड़ियाघर में उन्होंने जो देखा उसका चित्र बनाने के लिए उनकी ड्राइंग की कॉपी को साथ ले जाना, या फिर चिड़ियाघर के जानवरों के लिए कुछ बहुत सारी खाने की सामग्री ले जाना। ये ये आप नहीं कहेंगे, बाकी आप कह सकते हैं, क्योंकि खाने की सामग्री आप नहीं ले आ सकते हैं वहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीज अंकुरण की अवधारणा को इस तरह से सबसे बेहतर तरीके से पढ़ाया जा सकता है। अंकुरित बीजों की फोटो दिखाना, कक्षा में अंकुरित बीजों को दिखाना और अंकुरण की प्रक्रिया को स्पष्ट करना। बोर्ड पर चित्र बनाते अंकुरण के चरणों को प्रदर्शित करना या फिर बीज बोने, अंकुरण के विभिन्न चरणों का अवलोकन करने और उनका चित्र बनाने की गतिविधि को बच्चों को निष्पादित करने के लिए कहना। तो इसमें क्या कहेंगे? यही कहेंगे कि बीज बोने, अंकुरण के विभिन्न चरणों का अवलोकन करने और उनका चित्र बनाने की गतिविधि को बच्चों को निष्पादित करने के लिए कहना। ये इसका बिल्कुल ठीक आंसर है। मीरा और दिव्या छोटी लड़कियां हैं। मीरा समोसे, कटलेट, डबल रोटी खाना पसंद करती है, जबकि दिव्या भोजन पसंद करती है जिसमें लौह तत्व की कमी है। मीरा और दिव्या को निम्नलिखित बीमारियों में से क्रमशः कौन सी बीमारी होगी बताना है। स्कर्वी और एनीमिया, एनीमिया और रतौंधी, मोटापा और एनीमिया या फिर मोटापा और स्कर्वी। तो इस तरह से खाने के लिए खाने पर मोटापा और एनीमिया होगी, क्योंकि इसमें जो दूसरी बच्ची खा रही है इसमें लौह तत्व की कमी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नींबू साधारण पानी में डूब जाता है लेकिन नमकीन पानी में तैरता रहता है, इसका रीजन क्या है? नींबू का घनत्व नमकीन पानी में कम हो जाता है, नमकीन पानी का घनत्व साधारण पानी के घनत्व से अधिक होता है, या फिर साधारण पानी का घनत्व नमकीन पानी के घनत्व से अधिक होता है, या फिर नींबू का घनत्व नमकीन पानी में अधिक हो जाता है। इसमें क्या आंसर हो जाएगा? हो जाएगा नमकीन पानी का घनत्व साधारण पानी के घनत्व से अधिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पके हुए चावल रेफ्रिजरेटर में अपेक्षाकृत लंबे समय तक परिरक्षित किया जा सकते हैं क्योंकि रेफ्रिजरेटर में कुछ ऐसे रसायन होते हैं जो रोगाणुओं को नष्ट कर देते हैं। ऑप्शन बी, कम तापमान पर रोगाणु निष्क्रिय हो जाते हैं। तो इसका बी वाला बिल्कुल ठीक आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रक्त की रक्त की जांच द्वारा किसकी उपस्थिति में से मलेरिया की पहचान होती है? लाल रक्त कोशिकाओं में मलेरिया परजीवी प्लाज्मोडियम, या फिर रक्त में क्षतिग्रस्त यकृत कोशिकाएं, रक्त में मच्छर मच्छर के लार्वे, या फिर लाल रक्त कोशिकाओं में मच्छर के अंडे। तो इसमें कैसे होता है? लाल रक्त कोशिकाओं में मलेरिया परजीवी प्लाज्मोडियम का उपस्थित होना ये बताता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में अवधारणाओं को स्पष्ट करने के लिए कविताओं और कहानी का कथन का प्रयोग करना क्या सही है या फिर गलत है? उचित दिशा में बच्चों की ऊर्जा को संकेतित करता है, पाठ को आनंददायक और रोचक बनाने की मदद करता है, या फिर स्थानीय एवं विश्व स्तर पर संसार की प्रकृति को खोजने और कल्पना करने की योग्यता का विकास करने में मदद करता है। सी बिल्कुल राइट आंसर है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिसके नेतृत्व में चिपको आंदोलन को बल मिला था वो कौन थे? सुंदरलाल बहुगुणा थे और हाल ही में इनका निधन हो चुका है। इस तरह से ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन, विटामिन ऐसे पदार्थ हैं जो हमारी उपापचय दर बढ़ाकर भार में कमी लाते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। स्वस्थ रहने के लिए दवाई के रूप में लिए जाते हैं, ये भी नहीं है। पेशियों का विकास करने में करके हमें ताकतवर बनाते हैं, ये भी नहीं है। हृदयजन्य रोगों से बचाव के लिए थोड़ी मात्रा में आवश्यक है, जी बिल्कुल राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। और ये समाप्त होता है यहाँ पर क्वेश्चन। हम उम्मीद करते हैं ये आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।